और वो startup मिलियन डॉलर कंपनी बन जाए। ये सारे राइट्स आपके पास होने चाहिए ताकि आसानी से वो अपने business को स्केल अप कर सके। जैसे कंपटीशन कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं होता और उस इमेजिनेशन को उसने जीरो से वन तक कन्वर्ट किया।
Metta's Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
Hi friends, अगर आप एक नया business बिल्ड करना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि मैं एक startup करूं और वो startup मिलियन डॉलर कंपनी बन जाए, तो आपको बहुत सारे महत्वपूर्ण बातों पर ध्यान देना होगा। एक बड़ी फेमस बुक है zero to one, Peter Thiel द्वारा लिखी हुई ये किताब आपको बताती है कि startup में हम कैसे बहुत तेज़ी से आगे बढ़ सकते हैं। और startup के कॉन्सेप्ट को समझने से पहले ना हमें बहुत सारी महत्वपूर्ण बातों पर ध्यान देना होगा। किसी भी business, किसी भी प्रोडक्ट, किसी भी सर्विस, किसी भी ब्रांड का startup करते समय आपको दो बातें ध्यान देनी है। Number one, zero to one and one to N. ये दो ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो इस बात का निर्णय लेने में आपको हेल्प करेंगे कि आपका startup कहाँ तक पहुँचने वाला है और आप उस business का startup कैसे कर सकते हैं। तो जीरो टू वन का मतलब है क्रिएटिंग अ न्यू थिंग। आप कुछ ऐसा करें जिसमें आप एक नई चीज़ का निर्माण करें जो पहले से इस पृथ्वी पर एग्जिस्ट नहीं करती है, मतलब उसके जैसी कोई चीज़ है ही नहीं, वो तो केवल आपके विजुअलाइजेशन में है और आप उस विजुअलाइजेशन को क्रिएटिविटी के माध्यम से लोगों के सामने लाना चाहते हैं। जैसे अगर मैं फेसबुक की बात करूं तो फेसबुक जैसा social media network site already बन चुका है। अगर आप किसी तरह की सोशल नेटवर्किंग साइट बनाते हैं तो कहीं ना कहीं वो फेसबुक के फंडामेंटल्स को फॉलो करता हुआ होगा। ठीक उस तरह से कार टैक्सी सर्विसेज में ओला या इनोवेशन ऑफ न्यू बल्ब या इनोवेशन ऑफ एरोप्लेन, ये वो चीज़ें हैं जो जीरो से वन तक गई। मतलब जहां पर कोई बात किसी व्यक्ति के इमेजिनेशन में थी और उस इमेजिनेशन को उसने जीरो से वन तक कन्वर्ट किया, मतलब उससे संबंधित हर चीज़ का इनोवेशन उसने खुद किया। वहीं दूसरा कॉन्सेप्ट होता है वन टू एन, मतलब ऑलरेडी क्रिएटिंग चीज़ जो है, ऑलरेडी जो बनी बनाई चीज़ है, आप केवल उसी तरह के business को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं या वैसा business करना चाह रहे हैं। उसका सारा सेटअप ऑलरेडी बना हुआ है, business के फंडामेंटल ऑलरेडी सेट है, प्रोडक्ट ऑलरेडी सेट है, आपको तो ज़रूरत है केवल उसको सही तरीके से स्टडी करने की। जैसे मान लीजिए पेप्सी, कोला, फैंटा, स्प्राइट जैसी बहुत सारी कोल्ड ड्रिंक्स ऑलरेडी बनी हुई हैं। आप एक नई कोल्ड ड्रिंक बनाने का business सेटअप करना चाहते हैं तो उसके सेटअप में क्या कॉस्ट आनी है, कैसे मैन्युफैक्चरिंग सेटअप लगना है, कैसे ब्रांडिंग करनी है, कैसे पैकेजिंग करनी है, कैसा टेस्ट होना चाहिए, ये सारी बातें आपको पहले से पता होती हैं। तो सबसे पहले हमें निर्णय करना है कि जिस business का startup आप करने जा रहे हैं वो जीरो टू वन कैटेगरी में है या वन टू एन कैटेगरी में है। जब आप ये निर्णय कर लें कि आपका product zero to one category या वन टू एन कैटेगरी में है, तो उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट बात है जिस पर आपको ध्यान देना है। अगर आप जीरो टू वन कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, जहां पर आप नई चीज़ का इनोवेशन कर रहे हैं, तो सबसे पहला जो फ़ायदा आपको हो सकता है वो है फर्स्ट मूवर एडवांटेज। क्योंकि उस तरह का कोई भी business एग्जिस्ट नहीं करता, आपने उस business को जनरेट किया है, तो एक तरह से आप फर्स्ट मूवर हैं। तो फर्स्ट मूवर को हमेशा सबसे बड़ा एडवांटेज मिलता है कि वो अपने प्रोडक्ट को लेकर किसी भी तरह के कंपटीशन को फेस नहीं करता। क्यों? क्योंकि वैसा कोई business एग्जिस्ट ही नहीं करता। दूसरा, जब कोई business एग्जिस्ट ही नहीं करना तो प्राइस का पूरा कंट्रोल आपके हाथ में होता है। यहाँ पर फर्स्ट मूवर एडवांटेज का मतलब है कि आपने ही उस business को इनोवेट किया है, तो सबसे ज़्यादा पहला बेनिफिट जो होने वाला है वो आपको होने वाला है। जबकि वन टू एन की जब हम बात करते हैं तो इसके भी कुछ अलग फ़ायदे हैं, क्योंकि आपने उस इंडस्ट्री में किसी तरह का सर्वे नहीं किया, रिसर्च नहीं किया, डेवलपमेंट नहीं किया, ऑलरेडी एग्जिस्टिंग business को आपने स्टडी किया, उसके लूपहोल्स को समझा, प्रोडक्ट में थोड़ा सा इनोवेशन किया और आपने वो प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च कर दिया। तो वन टू एन में आप केवल उन चीज़ों को बनाते हैं जो ऑलरेडी क्रिएटेड हैं। तो सबसे पहला जो आपको फ़ायदा होता है वो होता है फास्ट मूवर एडवांटेज। फ्रेंड्स, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस का इनोवेशन किसने किया है, फ़र्क इस बात से पड़ता है कि उसका फास्ट मूवर एडवांटेज कौन लेता है, कौन उस business को तेज़ी से स्केल अप कर सकता है, कौन उस business को तेज़ी से आगे बढ़ा सकता है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे अगर मैं बात करूं ओला और ऊबर, ऐसे इसके अलावा बहुत सारी कंपनीज आई जिन्होंने फास्ट मूवर एडवांटेज लिया। जैसे स्कूटर एंड बाइक सर्विस में टैक्सी सर्विसेज का इनोवेशन जो किया वो रैपिडो ने किया, जबकि ओला और ऊबर जैसी कंपनी भी ऑलरेडी सेम business कर रही थी, लेकिन उन्होंने एक फास्ट मूवर एडवांटेज वहां पर लिया। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है कि जब आप फास्ट मूवर एडवांटेज लेते हैं ना, तो कई चीज़ों को आपको फॉलो करना होता है कि उस चीज़ को लेकर मार्केट का प्राइस क्या है, उसकी क्वालिटी क्या है, उसका ब्रांड क्या है और कितना कंपटीशन उसमें है। और एक बात ध्यान रखिएगा, कितना भी कंपटीशन हो, कंपटीशन कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं होता और किसी भी कंपनी का मार्केट पेनिट्रेशन भी हंड्रेड परसेंट नहीं होता। और मार्केट पेनिट्रेशन का मतलब क्या है कि किस इंडस्ट्री ने, किस ब्रांड ने, किस प्रोडक्ट ने या किस सर्विस ने कितना बड़ा मार्केट शेयर कैप्चर किया हुआ है। एप्पल अपने आप में एक यूनिक मोबाइल फ़ोन है, लेकिन उसके बाद भी थ्री परसेंट से कम मार्केट शेयर एप्पल का है। सैमसंग एक बहुत बढ़िया इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, फिर भी उसका मार्केट शेयर 43% है। तो कोई भी कंपनी जहां पर कंपटीशन होता है वो कभी भी 100% पेनिट्रेशन नहीं करती। तो आपको ज़रूरत है कंपटीशन में कहां पर आप घुस सकते हैं, कैसे आप घुस सकते हैं और क्या ऐसी कमियां हैं जो उस ब्रांड्स को लेकर हैं या प्रोडक्ट को लेकर हैं। जब आप उसको मॉडिफाई करते हैं तो कंपटीशन में आप तेज़ी से आगे बढ़ सकते हैं। उसके अलावा आपको करना क्या होगा, आपको करनी होगी थोड़ी सी मार्केट रिसर्च कि उस प्रोडक्ट को लेकर कंज्यूमर क्या प्रॉब्लम फेस कर रहा है, चाहे वो प्राइस को लेकर हो, क्वालिटी को लेकर हो, सर्विस को लेकर हो, ब्रांड को लेकर हो या उसमें किए गए नए इनोवेशन की संभावना को लेकर हो। यदि आप फास्ट मूवर हैं और आप इन बातों को ठीक से समझते हैं तो वन टू एन जाने की पॉसिबिलिटी आपके पास business में होगी। कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उस business का शुभारंभ किसने किया। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल आप मार्केट में देख सकते हैं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है यदि आपके मन में कोई भी ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें आपको लगता है कि शुरुआत इस कंपनी ने की पर ग्रोथ ये कंपनी ले गई, वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, how to make a best startup. आप किस तरह से, चाहे आप जीरो टू वन के कॉन्सेप्ट में काम करें, चाहे आप जीरो टू वन के कॉन्सेप्ट में काम करें या वन टू एन के कॉन्सेप्ट में काम करें, मतलब चाहे आपका खुद का इनोवेशन हो या एग्जिस्टिंग business में आप एंटर करें, तो आपको क्या-क्या बेनिफिट लेने चाहिए, क्या एडवांटेज लेनी चाहिए। नंबर वन, प्रोप्राइटरी टेक्नोलॉजी। इसका मतलब है आप जो टेक्नोलॉजी लेकर आए हैं उससे रिलेटेड आपका ब्रांड, आपका ब्रांड का रजिस्ट्रेशन, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, ये सारे राइट्स आपके पास होने चाहिए, ताकि भविष्य में यदि उस तरह के business को कोई भी व्यक्ति करता है तो आपसे आपको लाइसेंसिंग फ़ी पे करे। यहाँ पर आपका बहुत बड़ा एक्स्ट्रा एडवांटेज हो सकता है, जहां पर आप अपने ब्रांड की इक्विटी को लेकर हमेशा इनकैशमेंट कर सकते हैं। दूसरा नेक्स्ट नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या है, वो है नेटवर्क इफेक्ट। आप देखिए बहुत सारे बिजनेसेस में ना नेटवर्क इफेक्ट बहुत बड़ा होता है। जैसे आईटीसी जैसी कंपनी के जो डीलर डिस्ट्रीब्यूटर का नेटवर्क है उसको तोड़कर वहां एंटर करना अपने आप में बहुत मुश्किल है, लेकिन उसके बावजूद भी पतंजलि जैसी कंपनी मार्केट में आती है और आईटीसी के मार्केट पेनिट्रेशन को तोड़कर अपनी जगह बनाती है। ठीक उस तरह से कई बिजनेसेस में केवल और केवल इसलिए एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलती है क्योंकि उनका बहुत बड़ा नेटवर्क है। मैं एग्जांपल पूछता हूं, व्हाट्सएप का इस्तेमाल क्यों करते हैं? क्यों? क्योंकि आपके दोस्त भी व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं, आपके क्लाइंट भी व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं, आपके लिंक में जितने भी यूज़र हैं वो व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए मजबूरन आपको भी कम्युनिकेशन के लिए या शेयरिंग के लिए व्हाट्सएप का इस्तेमाल करना पड़ता है। ये बात फेसबुक पर लागू होती है। आप फेसबुक पर क्यों हैं? क्योंकि आपके सारे फ्रेंड्स फेसबुक पर हैं। लेकिन एक समय में ऐसा नहीं था, बहुत सारे लोग जब फेसबुक पर नहीं थे, जो लोग फेसबुक पर आए उनसे कॉन्टैक्ट करने के लिए दूसरे लोग भी वहां पर आए। तो आपको देखना है कि आप किस तरह से नेटवर्क इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं जिसकी वजह से लोग आपके business को, आपके ब्रांड को, आपके प्रोडक्ट या आपके सर्विस को पसंद करना शुरू करें। नेक्स्ट है स्केल अप पॉसिबिलिटी। ध्यान रखिए, फास्ट मूवर तभी बेनिफिट ले सकता है और फर्स्ट मूवर भी तभी बेनिफिट ले सकता है जब उसके पास अपने business की स्केल अप पॉसिबिलिटीज हों। स्केल अप पॉसिबिलिटीज का मतलब क्या है? उसने business में सिस्टम ओरिएंटेड प्रोग्राम किया हुआ है, अब उसने business को स्केल अप करने के लिए सारे मेथड, सारे फार्मूला, सारे सिस्टम, सारे प्रोसेस को डेवलप किया हुआ है ताकि आसानी से वो अपने business को स्केल अप कर सके। जैसे अगर आप मैकडॉनल्ड को देखें तो मैकडॉनल्ड जो बर्गर बनाता है, वैसे बर्गर बनाने वाली बहुत सारी कंपनीज हैं, बहुत सारे आ, सोल प्रोप्राइटर भी हैं, बहुत सारे शॉप ओनर भी हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने अपने business के सिस्टम को डेवलप किया हुआ है और आसानी से अपने business मॉडल को ऐसा बनाया है कि उसको आसानी से स्केल अप स्केल अप किया जा सकता है। तो आप देखिए कि आप जो अपना startup बना रहे हैं उसको कैसे स्केल अप किया जा सकता है, है ना। उसके अलावा ब्रांड लॉयल्टी, कई बार क्या होता है कि कुछ लोग सेम इंडस्ट्री में पेनिट्रेशन को तोड़ने के लिए ना एक नई ब्रांड इक्विटी क्रिएट कर देते हैं, जिसकी वजह से एक नए लॉयल कस्टमर उनके पास आ जाते हैं। जैसे आप देखिए, वॉच बनाने वाली कंपनी टाइटन ऑलरेडी मार्केट में एग्जिस्ट करती है, लेकिन फास्ट ट्रैक जैसी कंपनी आई जिन्होंने अपनी ब्रांड पोजीशनिंग और ब्रांड लॉयल्टी इस तरह से डिज़ाइन की कि यंगस्टर इस की फास्ट ट्रैक की घड़ियां पहनना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर क्या था, जो टाइटन के कस्टमर थे उनमें से जो यूथ जितना भी कस्टमर आया वो सारा कन्वर्ट हो गया फास्ट ट्रैक के प्रति। इसका मतलब है ब्रांड लॉयल्टी क्रिएट कर सकते हैं और अपने ब्रांड की ऐसी पोजीशनिंग कर सकते हैं कि पर्टिकुलर पर्सन आपके ब्रांड को पसंद करता हो। इसके अलावा क्रिएटिंग न्यू पॉसिबिलिटीज़, अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है, हम सेम एग्जिस्टिंग business को कर रहे होते हैं लेकिन नई पॉसिबिलिटीज़ हम क्रिएट नहीं करते हैं। जैसे होटल इंडस्ट्री में बहुत सारे लोग किसी को भी कहीं आना है, जाना है, रुकना है, स्टे करना है तो होटल का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन एयरबीएनबी ने एक नया कॉन्सेप्ट डेवलप किया, उन्होंने एक नई पॉसिबिलिटी क्रिएट की। उन्होंने कहा कि बहुत सारे लोग अपने घर परिवार में रहते हैं, उनके रिश्तेदार वहाँ के रुकते हैं, क्यों ना घर पर ही पीजी सिस्टम जैसे होता है ठीक उस तरह से क्यों ना आने वाले लोगों के लिए घरों में ही रुकने की एक उपलब्धि, एक सुविधा उपलब्ध हो जाए, ताकि वो लोग जो अपने घर में लोगों को, गेस्ट को रुकने का मौका दे रहे हैं वो भी एक इनकम के रूप में पैसा कमा सकें। तो यहाँ पर होटल इंडस्ट्री में एयरबीएनबी ने एक नई पॉसिबिलिटी क्रिएट की। तो आपको ये देखना है कि एग्जिस्टिंग मार्केट में आप क्या नई पॉसिबिलिटी क्रिएट कर सकते हैं जिसकी वजह से आपका बायर आपके ब्रांड के प्रति लॉयल हो, आपके ब्रांड के प्रति उसका रुझान बहुत तेज़ी से बढ़ता जाए। तो फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात प्ले करती है कि अगर आप ज़ीरो टू वन जाना चाहते हैं तो आपको कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं, और अगर आप वन टू एन जाना चाहते हैं, N stands for there is no limitation, number कितना भी हो सकता है। आप एक ब्रांच की मल्टीपल ब्रांचेस कर सकते हैं, आप एक business को एक्सपेंशन पर ले जा सकते हैं, आप फास्ट मूवर एडवांटेज ले सकते हैं, और यदि आपने सब कुछ नया क्रिएट किया है तो फर्स्ट मूवर होने के साथ साथ भी आप फास्ट मूवर एडवांटेज ले सकते हैं। तो startup करते समय इन पॉसिबिलिटीज़ को अच्छे से समझें और देखें कि क्या आप जो business के बारे में सोच रहे हैं वास्तविकता में वो business ज़ीरो टू वन या वन टू एन की पॉसिबिलिटी में कहाँ तक जा सकता है। सारी पॉसिबिलिटीज़ पर काम करें। उसके बावजूद भी यदि आपके business को लेकर, आपके startup को लेकर आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर पूछें, हम उसका जवाब आपको अगली वीडियो में देंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।